ढाबे जैसा दाल तड़का बनाने के लिए 1 कप अरहर की दाल को 30 मिनट भिगोएं और 3 बार साफ पानी से धो लीजिए। दाल को प्रेशर कुकर में डाल दीजिए। 1 कप दाल में 3 कप पानी डालें। पानी के बाद 1 हरी मिर्च, 1 इंच बारीक कटा अदरक डालें। 1 छोटा चम्मच नमक और आधी छोटी चम्मच हल्दी डालें। कुकर का ढक्कन लगाकर 2 सीटी आने तक पकाएं और अगर आपने दाल को भिगोया नहीं है तो 3 सीटी आने तक पकाएं। दाल उबलकर तैयार है। तड़का बनाने के लिए 2 चम्मच तेल डालें। हल्का गर्म होने पर 1 चम्मच जीरा, बारीक कटा लहसुन, 1 चम्मच बारीक कटी अदरक, बारीक कटी हरी मिर्च डालें। 1 चुटकी हींग डालें और पकाएं। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हो तो उसे स्किप कर सकते हो। एक बारीक कटी प्याज डालें और नमक स्वाद अनुसार डालें। ध्यान रखें कि नमक हमने दाल को उबालते समय भी डाला था। प्याज पकाते समय नमक डालने से प्याज जल्दी पकती है और जलती नहीं है। प्याज बनकर तैयार है। अब इसमें एक बारीक कटा टमाटर डालें और पकाएं। जब टमाटर पक जाए तो इसमें आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच लाल मिर्च डालें। ध्यान रखें कि आपने हरी मिर्च भी डाली है। तैयार तड़के में उबली हुई दाल डालें। उबली हुई दाल को मैश करते हुए उबाल आने तक पकाएं। उबाल आने पर बारीक कटा हरा धनिया डालें। सभी ढाबों में इसी तरह दाल तड़का का बेस बनाकर रख लेते हैं और जब कोई आता है तो इसमें डबल तड़का लगाकर परोस देते हैं। दाल परोसने वाले बर्तन में निकालें और धनिया से सजाएं। डबल तड़का लगाने के लिए धीमी आंच पर 1 चम्मच घी, 1 चुटकी हींग, थोड़ा सा लहसुन, 2 सूखी लाल मिर्च। लाल मिर्च डालते ही गैस को बंद कर दें। तैयार तड़के को सीधे दाल के ऊपर ही डालें। ढाबे जैसी दाल तड़का बनकर तैयार है। अगर आपको recipe पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।